हाय, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं Commerce Fundamental. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है median. Median हमारा एक positional average है। Positional average हमारे पास नॉर्मली तीन है, जिसमें median, पार्शियल वैल्यूज और मोड आता है। पार्शियल वैल्यूज को आप तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो फर्दर, जिसमें क्वार्टाइल, डिसाइल और परसेंटाइल आप मेजर करते हो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें और हर प्रकार की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए हमारे पास median क्या है। Median एक ऐसा नंबर है जो किसी सीरीज को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। आप देख रहे हैं हमारे पास ये जो पूरी सीरीज है इसके अंदर हमारे पास 11 नंबर्स हैं। तो हमारे पास यहां पर एक तरफ हमारे पास 5 नंबर्स हैं और एक तरफ हमारे पास 5 नंबर है। मींस लेफ्ट हैंड साइड भी हमारे पास 5 नंबर है और राइट हैंड साइड भी 5 हमारे पास नंबर्स हैं। और 6 जो है वो एक positional average है, जैसे कि median हम बात कर रहे हैं, वो एक positional average है जो बिल्कुल बीच में है। एक तरफ की सारी आइटम, सारी वैल्यूज इस median से छोटी हैं और दूसरी तरफ की सारी वैल्यूज इस median से हमारी बड़ी है। तो हम कह सकते हैं 6 हमारा क्या है, एक median है जो पूरी ग्रुप को, पूरी सीरीज को दो ग्रुप्स में डिवाइड करता है। हमारे पास जो लेफ्ट साइड है वो सारी की सारी वैल्यू median से छोटी है और राइट हैंड साइड की सारी वैल्यू median से बड़ी है। तो median क्या है? Median एक ऐसी वैल्यू ऑफ वेरिएबल है which divide the group into two equal parts, जो पूरे ग्रुप को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। One part is comparing all the value greater than the median और अदर पार्ट जो वैल्यू होंगी वो सारी की सारी median से बड़ी होंगी। तो ये है हमारा median. अब median जो है उसको हम अलग-अलग सीरीज में अलग-अलग तरीके से कैलकुलेट करते हैं। हमारे पास जो डाटा है वो ग्रुप डाटा या अनग्रुप डाटा या फिर आप इंडिविजुअल, डिस्क्रीट या कंटिन्यू सीरीज में डिवाइड कर सकते हैं। जो हमारे पास Individual Series है उसमें median को हम n plus one by nth item से कैलकुलेट करते हैं। Discrete Series में भी हमारा यही फार्मूला सिर्फ सेम रहता है, बट कंटिन्यूस सीरीज में हमारा जो ग्रुप है, क्योंकि हमारे पास ग्रुप जो है वो अब कंटिन्यू में है, इस वजह से फार्मूला जो है थोड़ा बदल जाता है। फार्मूला क्या रहता है, L one plus N by two minus C F by F multiply by I.
यहां पर L1 क्या है, L1 lower limit है, एन क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। यहां पर सभी के अंदर हमने एन यूज किया है, यहां सभी जगह एन जो था वो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन था। एफ जो है हमारी फ्रिक्वेंसी है जो कि सिर्फ कंटिन्यूस सीरीज में यूज हो रहा है, और सी एफ जो है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है, और आई जो है वो size of median class interval है, जो हम आगे चलकर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हम Individual Series में हम median को कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब जब Individual Series में हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि आपके पास नंबर ऑफ वैल्यूज जो हैं वो ओड हैं या इवन हैं। इसको देखने के बाद आगे इसका यूज करेंगे हम। सबसे पहले हम पूरे के पूरे डाटा को असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। वो अरेंज करने के बाद हमारे पास जो नीचे फार्मूला है वो फार्मूला लगाएंगे और वैल्यू को हमारी असर्टेन करेंगे। कैसे, देखिए सबसे पहले हमारे पास ओड वैल्यूज हैं। हम एक क्वेश्चन अज्यूम कर लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में हमारे पास दिया गया है वेजेस ऑफ सेवन वर्कर, सेवन एक ओड वैल्यू है। इसमें जो फार्मूला हमारे पास रहता है एम निकालने का वो n plus one by twoth item रहता है। तो इसमें हमारे पास सेवन प्लस वन बाय टू करेंगे तो वो हमारे पास फोर्थ आइटम आ जाएगा। बट इसके लिए सबसे पहले हम इस पूरे डाटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने इसे क्या किया, असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया। तो सबसे पहले हमारी वैल्यू ये रहती है, उसके बाद हमारे पास ये वैल्यू रहती है, उसके बाद हमारे पास 15,200 रहता है, उसके बाद हमारे पास 16,080 रहता है, उसके बाद हमारे पास 16,160 रहता है, उसके बाद हमारे पास 17,170 रहता है, 120 रहता है और लास्ट में 17,400 रहता है। इस तरह से हमारे पास सात आइटम थी, नंबर ऑफ आइटम जो है हमारे पास सेवन है। अब हम क्या करें, सीधा ये फार्मूला है हमारे पास n plus one by two item, n कितना है हमारे पास, एन सेवन है, seven plus one by two item करेंगे तो वो एट बाय टू रहेगा और जो कि फोर्थ आइटम हो जाता है। तो फोर्थ आइटम हमारी कौन सी है, फोर्थ आइटम हमारी 16,080 है, तो वो ही हमारा median निकल कर आ जाएगा। अब दूसरी तरफ हमारे पास इवन नंबर देख लेते हैं। इवन नंबर में हम क्वेश्चन अज्यूम कर लेते हैं, ये हमारे पास क्वेश्चन है, इसके अंदर हमारे पास टेन वर्कर्स दिए गए हैं, बाकी सभी चीजें सेम है। अब वेजेस जो है टेन वर्कर्स के हैं। अब सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सोल्यूशन जब करेंगे तो सबसे पहले इसे हमें अरेंज करना होगा असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो हमने इसको अरेंज कर लिया असेंडिंग ऑर्डर में। अब हमारे पास यह वैल्यू जो है टेन थी, एन हमारा क्या है, नंबर ऑफ आइटम हमारी टेन है। तो हमारे पास जब फार्मूला लगाएंगे n plus one by two item करेंगे तो यहाँ पर ten plus one by two यानी कहने का मतलब इलेवन बाय टू, तो वैल्यू जो है हमारे पास फाइव पॉइंट फाइव आ जाती है। फाइव पॉइंट फाइव कहाँ है, फाइव पॉइंट फाइव आइटम जो है इन दो आइटम्स के बिल्कुल बीच में है।
तो हम क्या करेंगे, जो फिफ्थ आइटम है प्लस सिक्स्थ आइटम है उसको टू से डिवाइड कर देंगे। तो देखिए यहां पर हमारे पास फिफ्थ आइटम जो है plus six item divide by two कर रहे हैं, तो हमारे पास फिफ्थ आइटम जो वैल्यू है वो हमारे पास 16,777 है और सिक्स्थ आइटम की वैल्यू जो है 25,591 है और बाय टू करेंगे तो हमारे पास 42,368 और ये वैल्यू जो है वो इसको सॉल्व करने पर हमारे पास ये वैल्यू आती है, यही वैल्यू क्या हो जाएगी, median वैल्यू हो जाएगी। इस तरह से आप Individual Series में median की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। आगे चलते हैं, Discrete Series में हम median की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे। नॉर्मली ऐसा देखा गया है कि क्वेश्चन हमें नॉर्मली असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में पहले से दे रखे होते हैं। अगर ना दिए जाएं तो आप Discrete Series में या कंटिन्यूस सीरीज में भी असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में इसे अरेंज जरूर करते हैं। अरेंज करने के बाद आप सी एफ वैल्यू निकालते हैं, सी एफ कैलकुलेट करते हैं और जो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कहलाता है, और यही फार्मूला अप्लाई करते हैं और आप जो median की वैल्यू होगी through out cumulative frequency calculate करेंगे। देखिए कैसे करते हैं। देखिए मान लीजिए हमारे पास ये क्वेश्चन दिया गया है, इस क्वेश्चन में हमारे पास इनकम और नंबर ऑफ पर्सन दिए गए हैं और आपको यहाँ पर median की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो आप सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये सारा डाटा जो है हमारे पास एक ऑर्डर में नहीं है, ये जो वैल्यू है ये आगे आनी चाहिए थी। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसे हम असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, असेंडिंग ऑर्डर में इसे कन्वर्ट कर लिया। तो यहाँ पर 17,800 हमने पहले लिख लिया और उसकी नंबर ऑफ पर्सन्स जो है उसको भी हमने पहले लिख लिया। अब हम क्या करते हैं, सी एफ वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। कैसे कैलकुलेट होगी, 24 एज इट इज, उसमें हम 26 ऐड करेंगे और फिर 50 आएगा, उसमें हम 20 ऐड करेंगे 70 आएगा, उसमें हम 30 ऐड करेंगे फिर 100 आएगा, उसमें हम 16 ऐड करेंगे तो 116 आएगा और इसमें 6 ऐड करेंगे तो 122 आएगा। और हमारा नंबर ऑफ जो आइटम होगी वो भी 122 ही होगी। बस अब हमें सीधा क्या करना है, इसे इस फार्मूले में रखना है, जो कि फार्मूला हमारे पास क्या है, n plus one by two item. तो हमारे पास एन कितना था, हमारे पास एन वन ट्वेंटी टू था, जो कि सी एफ का टोटल लास्ट वाली वैल्यू जो होती है वो एन के बराबर ही होती है। तो, अ, one twenty two plus one by two करेंगे तो one twenty three by two और ये sixty one point fifth item हो जाती है। अब देखिए sixty one point fifth item कहाँ लाई करती है, आपको कैसे देखना है, इसमें क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में देखना है। अब देखिए 61 जो है वो 24 से बड़ा है तो इस वैल्यू के अंदर नहीं रहेगा, 50 से भी बड़ा है तो इस वैल्यू में नहीं रहेगा। ये 61.5 जो है वो 70 से छोटा है तो इस वैल्यू में हमारे पास रहता है।
और इस वैल्यू के सामने वाली जो वैल्यू रहेगी हमारी वो ही क्या हो जाएगी, वो ही median हो जाएगी। तो यानी हमारा 61.5 जो है इस वैल्यू में है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में, तो और इसके सामने वाली वैल्यू 16,800 जो है वो हमारा median हो जाएगा Discrete Series में। अब देखिए हमारे पास कंटिन्यू सीरीज हम देख लेते हैं, ये भी काफी आसान है, बस फार्मूला थोड़ा सा बड़ा नजर आ रहा होगा। कंटिन्यू सीरीज में हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए इसके अंदर भी हमें असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में जरूर इसे लिखना होता है। नॉर्मली ये देखा गया है कंटिन्यू सीरीज में हमें नॉर्मल ऑर्डर दिया गया होता है, या तो वो असेंडिंग होता है या डिसेंडिंग होता है। तो अब सबसे पहले हमें क्या करना है, पहले जो फार्मूला लगा रहे थे n plus one by two item, वो Discrete Series में और Individual Series में लगा रहे थे, बट ये फार्मूला अब नहीं कर रहेगा। फार्मूला सबसे पहले यहां पर दो फार्मूले होंगे। सबसे पहले जो फार्मूला रहेगा एन बाय टू फार्मूला रहेगा। ये किस लिए है, एन बाय टू फार्मूला जो रहेगा ये डिटरमाइन करने के लिए है कि हमारा जो median है वो किस क्लास में लाई करता है। इस फार्मूले से हम आइडेंटिफाई करते हैं हमारी क्लास, क्लास आइडेंटिफाई करते हैं कि जिसके अंदर हमारा median है। उस क्लास में हमारे पास median क्या है उसके लिए हम फार्मूला दूसरा लगाते हैं, जो फार्मूला है L one plus N by two minus C F by F multiply by I. यहाँ एफ क्या है, फ्रिक्वेंसी ऑफ median Class है। सी एफ क्या है, frequency of preceding the median class है, यानी जो हमारी क्लास इंटरवल सेलेक्ट हुई है उससे ऊपर वाली। एल वन लोअर लिमिट है और आई हमारा size of medium class interval है। ये कैसे है हम क्वेश्चन से हेल्प से देखते हैं। देखिए हम ये क्वेश्चन मान लेते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास कुछ डाटा दिया गया है जिसमें मार्क्स हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, और जो हमारे पास डाटा दिया गया है वो हमारे पास कंटिन्यूस सीरीज का डाटा दिया गया है। तो इसे हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर मार्क्स जो हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है उससे सी एफ निकाल लेते हैं। सी एफ निकालना काफी आसान है, जैसे कि आप अभी तक समझ भी गए होंगे। तो हमें सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, एक नेक्स्ट आइटम को ऐड करते हुए चलना है, जिससे हमारा सी एफ जो है बड़ी आसानी से हम निकाल लेते हैं। और आप जानते हैं सी एफ का जो टोटल लास्ट टोटल होता है वो ही एन होता है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जो फार्मूला है एन बाय टू वो अप्लाई करेंगे और इसे three ninety nine by two हमने किया तो one ninety nine point fifth item आ गया। तो ये हमें ये देखना पड़ेगा कि ये वन नाइन्टी नाइन पॉइंट फिफ्थ जो है वो हमारा किस क्लास में लाई करता है। ठीक है, जो वन नाइन्टी नाइन पॉइंट फिफ्थ है, अब आप देख रहे होंगे ये इस क्लास के अंदर लाई करता है। तो हमने देखा कि हमारे पास ये जो क्लास है टू हंड्रेड के सामने वाली क्लास थ्री थर्टी टू फोर्टी जो है वो हमारी क्लास आइडेंटिफाई हो जाती है। इस तरह से ये हमारी क्लास आइडेंटिफाई होती है। इस क्लास में अब यहाँ पर हमें जो फार्मूला था, फार्मूला हमारा क्या था, फार्मूले में L one plus N by two minus C F, C F by F multiply by I था। तो यहाँ एन बाय टू तो हमने पता कर लिया, एन बाय टू हमारा 199.5 है। सी एफ क्या होता है और एफ क्या होता है, सबसे पहले हमारा एल वन देख लेते हैं। एल वन क्या होगा, जो लिमिट सिलेक्ट हुई है, देखिए ये क्लास लिमिट सिलेक्ट कैसे हुई है, हमने जैसे पीछे अभी किया था 42 से हमारा 199 ज्यादा है तो इसमें नहीं रहेगा, 80 से हमारा ज्यादा है तो ये भी नहीं रहेगा, 200 से छोटा है, 199.200 से छोटा है तो ये क्लास हमारी, ये वाली क्लास सिलेक्ट हो जाती है। इस क्लास के अंदर जो हमारी लिमिट है, ये वाली लिमिट है, इसके अंदर हमारे पास ये लिमिट रहेगी। अब ये जो लिमिट है इसके अंदर मैं थोड़ा पेन को दूसरे कलर कर लेता हूं, हाँ जी, तो ये हमारी जो लिमिट है, लिमिट लोअर लिमिट जो है वो हमारा 30 हो जाएगा, और एफ जो है यानी जो क्लास सेलेक्ट हुई है उसी की फ्रीक्वेंसी जो है वो हमारी सिलेक्ट हो जाएगी एफ। और हमारे पास सी एफ क्या रहेगा, जो क्लास सेलेक्ट हुई है उस क्लास से ऊपर वाली क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी यानी 80 जो है हमारा सी एफ सिलेक्ट हो जाएगा। और आई क्या है, आई हमारे पास जो क्लास सेलेक्ट हुई है उसका डिफरेंस, याद रखना जो क्लास सेलेक्ट हुई है उसका डिफरेंस, तो 30 और 40 के बीच में डिफरेंस है 10 का, तो आई ये हमारा 10 हो जाएगा। तो हमारे पास ये भी चीजें सिलेक्ट हो गई हैं और हमारी सारी आइडेंटिफाई हो गई हैं। अब इस फार्मूले में हर सारी वैल्यू रखेंगे तो रख देते हैं। एल वन हमारा कितना है, एल वन हमारे पास 30 है, एन बाई टू जो कि हमने nine one ninety nine point five था, और सी एफ जो कि हमारा 80 था, एफ, एफ क्या था जो कि हमारा 120 एफ था, और आई जो था वो हमारा 10 था। बस इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारी median की वैल्यू आ जाएगी जो कि 39.96 रह जाती है। इस तरह से आप कंटिन्यू सीरीज में median को कैलकुलेट करेंगे। आगे देखिए, आगे है हमारे पास, अगर आपको क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी दी गई है, क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी दी गई है तो आप median की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखिए मान लीजिए हमारे पास ये, अ, क्वेश्चन है, इसके अंदर आप याद रखिएगा ये लेस देन वैल्यूज हैं सारी की सारी, यानी less than 10, less than 20, less than 30, less than 40, less than 50, less than 60, 70 और 80। इसे हम क्या करेंगे, पहले नॉर्मल क्लास के अंदर कन्वर्ट करेंगे। वो कैसे करेंगे, लेस देन है तो यहाँ पर हम 0 से 10 कर लेते हैं। और आप याद रखिएगा जब हमें क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी दे रखी होती है तो ये वैल्यू जो होती है वो सी एफ वैल्यू होती है। तो ये हमारे पास ये वैल्यू सी एफ वैल्यू थी, ये जो वैल्यूज हैं हमने एज इट इज इनको लिख लिया यहाँ पर, यह जो कि हमारी क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है। क्यों लिख लिया, क्योंकि हमें क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी की रिक्वायरमेंट है, इस वजह से हमने इनको डायरेक्ट यहाँ पर एक बार लिख लिया। और जो हमारे मार्क्स हैं लेस देन 10 था तो हमने 0 टू 10 क्योंकि ऐसा क्यों है? क्योंकि इन दोनों के बीच में हमारे पास टेन का गैप है, इस वजह से हम यहाँ पर भी जीरो से दस, दस से बीस इस तरह से इसको हम नॉर्मल जो हमारी एक्सक्लूसिव सीरीज होती है उसमें कन्वर्ट कर लिया। अब हम क्या कैलकुलेट करें, क्योंकि हम median कैलकुलेट कर रहे हैं तो हमें एफ की जरूरत पड़ेगी, फ्रिक्वेंसी की जरूरत पड़ेगी। और फ्रिक्वेंसी क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी से कैसे निकालेंगे, जो बहुत ही आसान है। हम जानते हैं यहाँ पर, यहाँ पर तो हमारे पास लेस जीरो से लेस देन था तो यहाँ फिफ्टीन रहेगा, और आगे हमारे पास इस तरह से हम कैलकुलेट कर लेंगे, जिसमें हमने कैसे कैलकुलेट किया है, यहाँ पर हमने इसको देखिए ये 15 वैल्यू जो है उसको तो हमने एज इट इज ले लिया है। उसके बाद हमने क्या किया है, 35 में से 15 लेस करने के बाद जो 20 बचा है, इस तरह 60 में से 35 लेस करने के बाद 25 बचा है। जो नेक्स्ट वैल्यू है उसमें से ये जो वैल्यू हमारी क्लास वैल्यूज हैं क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, उसमें से प्रीवियस वाली जो क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी उसे लेस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर 24 निकल कर आ रहा है। ऐसे हमने सारी फ्रिक्वेंसी कैलकुलेट कर ली है। फ्रिक्वेंसी कैलकुलेट करना क्यों जरूरी था, क्योंकि हमारे पास जो फार्मूला है उसके अंदर हमें फ्रिक्वेंसी की जरूरत रहती है। अब इसमें हम क्या करें, हम ये फार्मूला लगाएंगे जिससे हम आइडेंटिफाई कर पाएं कि हमारा जो median है किस क्लास के अंदर लाई करता है। तो हमने यहाँ पर ये फार्मूला एन बाय टू किया, तो एन कितना है हमारे पास 250 है, तो हमने n by two, two fifty by two item किया तो हमारे पास वन ट्वेंटी फिफ्थ आइटम है। वन ट्वेंटी फिफ्थ आइटम कहां पर लाई करती है, हमारी यहां पर लाई करती है, यानी 127 के अंदर। तो हमारा वन ट्वेंटी फिफ्थ आइटम यहाँ पर लाई करती है। तो ये पूरी की पूरी क्लास जो है, जो हमारी फिफ्टी टू सिक्स सेवेंटी जो है, fifty to sixty, sorry, fifty to sixty जो है वो क्लास हमारी सिलेक्ट हो जाती है। और इसकी जो फिफ्टी टू सिक्सटी है इसमें फिफ्टी हमारा एल वन और फ्रिक्वेंसी इसके सामने की यानी थर्टी वन फ्रिक्वेंसी और सी एफ जो है उससे बिल्कुल ऊपर वाली सी एफ जो है वो नाइन्टी सिक्स हो जाती है। इस तरह से हमने सारी वैल्यू आइडेंटिफाई कर ली है। और याद रखिएगा ये बात भी कि हमारे पास जो आई है वो इस क्लास का ही है, यानी 50 टू 60 के बीच का गैप जो है 10 वो हमारा आई हो जाएगा। बस अब हमें क्या करना है, इस फार्मूले में सभी वैल्यूज को पुट करना है, जिसमें एल वन जो था वो 50 और एन बाई टू यानी one twenty five minus C F यानी 96, ये जो सी एफ वैल्यू है हमारी 96 और 31 जो हमारा ये वैल्यू है, मल्टीप्लाई बाय 10 करें तो हमारे पास median जो है 59.35 वैल्यू आ जाती है। आगे देखिए, आगे हमारे पास अगर हमारा क्लास इंटरवल अनइक्वल है, इससे हमारा कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता median के केस में, क्योंकि हम median के केस में क्या करते हैं, देखिए ये हमारे पास क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम देखते हैं। यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे, यहाँ पर हमारे पास 10 का डिफरेंस है, यहाँ 20 का डिफरेंस है, यहाँ 30 का डिफरेंस है, यहाँ 20 का डिफरेंस है और यहाँ 10 का डिफरेंस है, जो कि हमारी क्लास इंटरवल जो है वो सेम नहीं है, अनइक्वल है।
Median के ऊपर इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता, बट जो आई होता है इस बात का ख्याल रखें, आई सिर्फ उसी क्लास का, मैं इसी वजह से बार बार बोल रहा था कि हमारे पास जो आई उसी क्लास का लिया जाएगा जो क्लास हमारी आइडेंटिफाई हुई है। तो हमने यहाँ पर देखिए क्वेश्चन के अंदर एफ लिया और एफ के बाद हमने सी एफ कैलकुलेट कर लिया। सी एफ कैलकुलेट करना काफ़ी आसान है, हमने सीधा ही यहाँ पर इनको टोटल किया है इस तरह से, और एन हमारा 60 है। अब 60 बाय 2 करेंगे तो हमारे पास थर्टीएथ आइटम आ जाती है। थर्टीएथ आइटम कहाँ रहती है, तो हमारा ये जो क्लास है वो आइडेंटिफाई हो जाती है, जो 30 टू 60 वाली क्लास जो है वो आइडेंटिफाई हमारी हो जाती है। तो ऐसे में हमारे पास 50 हमारा था, 30 जो थर्टीएथ आइटम है वो 50 के अंदर है, तो हमारे पास 30 टू 60 वाली क्लास आइडेंटिफाई हो जाती है। तो इसी की वैल्यू जो रहेगी एल वन रहेगी और एफ और इससे ऊपर वाली वैल्यू सी एफ रहेगी। बस अब हमें अभी फार्मूले में पुट करना है। देखिए फार्मूले में पुट करेंगे तो एल वन कितना है हमारा 30, और उसके बाद एन बाई टू कितना था 30, सी एफ कितना है 20 और एफ कितना है 30, और मल्टीप्लाई बाय 30 यहाँ रहेगा। मैं जैसे कि बार बार बता रहा था आई जो है हमारा 30 रहेगा, क्योंकि इस क्लास इंटरवल में 30 और 60 के बीच में गैप कितना है 30 का है। तो ये वैल्यू जब पुट करेंगे तो हमारे पास एम जो है वो हमारा 40 आ जाएगा। इस तरह से हम अनइक्वल क्लास इंटरवल में median की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। आगे देखिए, आगे हमारे पास है, अगर हम ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं तो हम ogive से किस तरह से, काफ़ी जगह ओ जिव बोला जाता है, काफ़ी जगह ओ गिव बोला जाता है, तो मैं ओगिव्स बोल देता हूँ। यहाँ पर हम ग्राफिकल डिटर्मिनेशन median की ओगिव्स से कैसे करेंगे, तो हमारे पास दो मेथड यहाँ पर, लेस देन ogive और मोर देन ogive, या फिर दूसरा मेथड हम less than and more than, यानी हम दोनों को इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर सिर्फ हम एक ogive को इस्तेमाल करेंगे। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमारे पास हम ले लेते हैं हमारा फर्स्ट मेथड, जिसमें लेस देन ogive और मोर देन ogive लेंगे। तो हमारे पास ये क्वेश्चन है जिसके अंदर मार्क्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट दिए गए हैं। सबसे पहले इसे हम क्या करें, हम क्युमुलेटिव डाटा के अंदर इसे कन्वर्ट करेंगे। जब कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास किस डाटा के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं, पहले लेस देन वाले डाटा के अंदर कन्वर्ट कर रहे हैं। तो कैसे करेंगे, लेस देन 5। अब यहाँ पर लेस देन 5 तो 4 ही रहेगा ना, लेस देन 5, 0 से 5 है तो हम लेस देन 5 ले लेते हैं 4। अब हमारे पास हमें लेस देन कन्वर्ट करना है, यहाँ पर 5 टू 10 था, अब हम लेस देन 10 कर रहे हैं, तो लेस देन 10 में तो पहले वाली वैल्यू भी आ जाती है, तो हम इसमें 4 में ये 6 ऐड करेंगे तो हमारे पास 10 वैल्यू आती है। इस तरह से हमारे पास लेस देन 15, लेस देन 15 में पीछे वाली सारी वैल्यू आ जाती है, तो इस 10 के अंदर ये सारी वैल्यू हम ऐड करें तो हमारे पास 20 वैल्यू आएगी। लेस देन 20 करेंगे तो ये सारी वैल्यू हम करें तो हमारे पास लेस देन 20 रहेगा। लेस देन 25 में पीछे वाली सारी वैल्यू ऐड करें तो हमारे पास 55। इस तरह से हमारे पास लेस देन 30 में पीछे वाली सारी वैल्यू 70। इस तरह से हम आगे भी चलेंगे और हमने यहाँ पर सबसे पहले क्या किया, हमारे पास जो क्युमुलेटिव डाटा है वो कैलकुलेट कर लिया और लेस देन सीरीज को हमने बना लिया। अब इसे हम क्या करते हैं, ग्राफिकली प्रेजेंट करते हैं। देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो हमारे ओ वाई एक्सिस पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं और ओ एक्स एक्सिस पर हमारे मार्क्स दिए गए हैं। मार्क्स जो हैं वो जीरो लेस देन फाइव, तो लेस देन फाइव यहाँ पर रहता है, लेस देन फाइव तो फाइव से नीचे वाला सारा तो फोर है, ठीक है, इस तरह से फाइव से नीचे वाला सारा फोर है। लेस देन टेन तो टेन से नीचे हमारा सारा तो ये टेन रहेगा, ये टेन वैल्यू यहाँ पर आती है इस तरह से। फिर लेस देन फिफ्टीन, फिफ्टीन से नीचे हमारा ट्वेंटी और लेस देन ट्वेंटी से नीचे हमारा थर्टी और लेस देन हमारा ट्वेंटी फाइव से नीचे फिफ्टी फाइव, इस तरह से थर्टी से नीचे सेवेंटी सेवन और इस तरह से थर्टी फाइव से नीचे नाइन्टी फाइव और इस तरह से हंड्रेड से नीचे यानी फोर्टी से नीचे हंड्रेड, सारा डाटा हमने इस तरह से प्लॉट कर लिया है। ये डाटा प्लॉट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इस डाटा को हमारे पास क्योंकि देख रहे हैं आप टोटल फ्रिक्वेंसी कितनी है, टेन हंड्रेड है, हंड्रेड को हम फाइंड करेंगे एन बाई टू, जो कि हंड्रेड का हमने टू से डिवाइड किया, फिफ्टियथ आइटम आती है। अब देखिए फिफ्टी कहाँ पर है, फिफ्टी हमारा यहाँ पर है, चालीस और चालीस और साठ के बिल्कुल बीच में हमारा फिफ्टी है। और फिफ्टी से हम एक पैरेलल लाइन इस लाइन के ऊपर लेकर जाएंगे और इससे हम नीचे की तरफ एक पैरेलल लाइन लेकर आएंगे। जहां पर भी वैल्यू हमारी कट करेगी वो ही वैल्यू हमारी median की वैल्यू होगी। इस तरह से आप लेस देन ogive से भी median कैलकुलेट कर सकते हो, मोर देन ogive से भी आप median कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे कैलकुलेट करेंगे देखिए, हमारे पास सेम डाटा है, बस हम इसे क्या करेंगे अब मोर देन ogive में कन्वर्ट कर लेते हैं, जिसमें थोड़ा सा हमारा क्या रहेगा मोर देन। अब यहाँ पर इस वैल्यू को यानी जो सामने वाली वैल्यू है इन सभी वैल्यू को हमने लेना है क्योंकि हम मोर देन ले रहे हैं। मोर देन जीरो सारी वैल्यू आ जाती है, तो हम सभी का टोटल करेंगे और मोर देन जीरो में हंड्रेड लेंगे और मोर देन फाइव इस फोर को घटाकर हंड्रेड में से फोर को घटाएंगे, जो बचेगा नाइन्टी सिक्स वो हमारी वैल्यू हो जाएगी। लेस देन हमारे पास मोर देन टेन, अब हमारे पास नाइन्टी सिक्स में से सिक्स को घटाएंगे तो नाइन्टी बचेगा। अब हमारे पास मोर देन फिफ्टीन, अब नाइन्टी में से टेन को घटाएंगे तो एट्टी बचेगा। इस तरह से मोर देन हमारे पास ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी और थर्टी फाइव, ये सारी वैल्यूज हम इस तरह से घटाते जाएंगे और लास्ट में हमारे पास जीरो बचेगा। अब हमें इसे क्या करना है, प्लॉट करना है, सेम उसी तरह जैसे हमने पहले किया था। हमारे पास यहाँ पर ओ एक्स एक्सिस पर मार्क्स हैं, यानी ये वाली लेस देन वैल्यू है, और ओ वाई एक्सिस पर हमारे पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। आप देख रहे हो मोर देन जीरो कितना है, हंड्रेड, तो आप जीरो के ऊपर लेंगे और हंड्रेड यहाँ पर क्रॉस करेंगे, हंड्रेड वैल्यू रहेंगी। मोर देन फाइव यानी फाइव से ज्यादा, अब फाइव से ज्यादा वाली वैल्यू मोर देन फाइव, तो मोर देन फाइव में हमारे पास कितने हैं, नाइन्टी सिक्स हैं, मोर देन फाइव में नाइन्टी सिक्स हैं। इस तरह मोर देन टेन में हमारे पास 90 वैल्यू है। इस तरह से मोर देन हमारे पास 25 में 80 वैल्यू है, 20 में 70 वैल्यू है, 25 में 45 वैल्यू है, 30 में 23 वैल्यू है, 35 में 5 वैल्यू है और 40 में 0 वैल्यू है। इस तरह से हमने प्लॉट करना है सबसे पहले, और उसके बाद तरीका सेम रहेगा। एन बाई टू फाइंड करें, एन बाई टू की वैल्यू 50 आती है। ये जो 50 वैल्यू है ये बिल्कुल सेम पहले वाली जैसे रिजल्ट सेम आएंगे हमारे पास, 50 वैल्यू बीच में है, इसके पैरेलल एक लाइन लेकर जाएंगे और जहां पर भी ये वैल्यू आती है उसके पैरेलल हमारे पास सीधा ओ एक्स एक्सिस पे एक वैल्यू बनाएंगे। जो ओ एक्स एक्सिस वैल्यू जिस पे कट करेगी वही वैल्यू हमारा क्या हो जाएगा, median हो जाएगा। इस तरह से आप मोर देन ogive से भी median कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको दोनों ही वैल्यू से यानी दोनों ही ogive से, लेस देन ogive और मोर देन ogive से कैलकुलेट करना हो तो ये और काफ़ी आसान हो जाएगा। जो हमने पहले वैल्यू ली है लेस देन ogive और मोर देन ogive, हम एज इट इज ले लेते हैं और उसको ग्राफिकली प्लॉट कर देते हैं। ग्राफिकली प्लॉट करने के बाद दोनों वैल्यू को जो प्लॉट करने के बाद जहां पर दोनों वैल्यू एक दूसरे को कट करेंगी उसके पैरेलल हम ओ एक्स एक्सिस पर वैल्यू जो फाइंड करेंगे, जो वैल्यू मिलेगी हमें उसी पॉइंट के बिल्कुल सीधी रेखा में जो पॉइंट मिलेगी हमें वो हमारा क्या हो जाएगा, median हो जाएगा। इस तरह से आप ogive की सिचुएशन में भी median आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये था हमारा median ग्राफिकल प्रेजेंटेशन उसकी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और थैंक्स फॉर वॉचिंग।